दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि HDFC Bank के INTERNET BANKING पोर्टल में BENEFICIARY Kaise Add कर सकते हैं। ऐसे आप सभी को पता होगा कि किसी के भी बैंक अकाउंट में पैसा भेजने के लिए सबसे पहले उनके बैंक अकाउंट डिटेल्स को ऐड करना पड़ता है, जिससे हम सब ऐड पे या फिर BENEFICIARY_ADD कहते हैं। और BENEFICIARY_ADD करने के बाद ही हम सामने वाले के बैंक अकाउंट में पैसा भेज सकते हैं। तो आज मैं आपको मेरे HDFC Bank के INTERNET BANKING पोर्टल से एक BENEFICIARY_ADD करके आपको दिखाने वाला हूँ। और ये प्रोसेस को देखने के बाद आप भी HDFC Bank के INTERNET BANKING पोर्टल में BENEFICIARY_ADD करना सीख जाएंगे। तो कृपा करके वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। तो मेरा नाम है मिथुन और आप देख रहे हैं DIGITAL MITHUN। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए DIGITAL MITHUN चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, HDFC Bank के INTERNET BANKING पोर्टल पर BENEFICIARY_ADD करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। तो आप अगर मोबाइल से करना चाहते हैं तो जो भी प्रोसेस मैं आपको दिखाऊंगा सेम प्रोसेस आपको फॉलो करना है। सिर्फ आपके मोबाइल के जो गूगल के क्रोम ब्राउज़र है उसको डेस्कटॉप मोड में एनेबल कर लीजिएगा। बाकी सारे प्रोसेस आप फॉलो करके आप आसानी से आपके मोबाइल में भी आपकी HDFC Bank का जो INTERNET BANKING पोर्टल है वहाँ लॉगिन करके BENEFICIARY_ADD कर सकता है। तो हमने गूगल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया और गूगल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद सिंपली आपको सर्च करना है HDFC Bank। तो आपको HDFC Bank लिख के सबसे पहले आपको गूगल में सर्च कर देना है। तो इसमें आपको काफ़ी सारे वेबसाइट का लिंक आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन सबसे पहले जो वेबसाइट आपको दिखेगा HDFC Bank dot com, तो ये वेबसाइट पर आपको जाना पड़ेगा। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, आप क्लिक करके इस वेबसाइट पर आसानी से आ सकते हैं। तो चलिए हम ये वेबसाइट को हमारे डेस्कटॉप में ओपन कर लेंगे। तो हमने इस पर क्लिक कर दिया। इस पर क्लिक करने के बाद हमारा जो HDFC Bank का ऑफिशियल वेबसाइट है हमारे सामने ओपन हो जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। तो इधर आपके पास कुछ वेलकम का कुछ नोटिफिकेशन दिख रहे हैं, आपको सिंपली इसको इधर से क्लोज कर देना है। इसको क्लोज करने के बाद सबसे पहले आपको लॉगिन करना पड़ेगा आपके HDFC Bank का जो अकाउंट है, यानी कि नेट बैंकिंग के थ्रू लॉगिन करना पड़ेगा, यूजर आईडी और पासवर्ड के थ्रू। तो उसके लिए आपको राइट साइड में जो लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद आपको किसके थ्रू लॉगिन करना चाहते हैं, आप अगर नेट बैंकिंग के यूजर आईडी पासवर्ड है तो नेट बैंकिंग सिलेक्ट करेंगे, क्रेडिट कार्ड के थ्रू भी कर सकते हैं, अगर आपका लोन अकाउंट है तो उसके थ्रू भी कर सकते हैं, प्रीपेड या फिर फॉरेक्स कार्ड के थ्रू कर सकता है। तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि नेट बैंकिंग के थ्रू लॉगिन करके हम उसमें कैसे हमारा BENEFICIARY को ऐड कर सकते हैं। तो अभी तक अगर आपको नहीं पता कि HDFC Bank का जो है INTERNET BANKING आईडी कैसे उसको मतलब रजिस्टर करता है, कैसे आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा, इसका रजिस्ट्रेशन का क्या प्रोसेस है तो इसके बारे में कंप्लीट वीडियो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वो वीडियो को देख के सबसे पहले आपके HDFC Bank का जो नेट बैंकिंग पोर्टल है उसके लिए एक यूजर आईडी पासवर्ड जनरेट कर लीजिएगा। यूजर आईडी पासवर्ड जनरेट करने के बाद आपको सिंपली इधर लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के बाद हमारे सामने HDFC Bank का जो नेट बैंकिंग का पोर्टल है हमारे सामने ओपन हो जाएगा। उधर हमें यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के हमारा जो अकाउंट है उसको लॉगिन करना है। तो नीचे आपको देख सकते हैं कि continue to the new login page for net banking, तो आपको इस पर क्लिक करना है। रेड कलर का जो दिख रहा है लाइन उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद हमारा जो यूजर आईडी है यानी कि कस्टमर आईडी या फिर यूजर आईडी जो कि आपको नेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन का टाइम आपको मिला है तो वो आईडी आपको डाल देना है। उसको डालने के बाद नीचे कंटिन्यू के ऊपर हम सिंपली क्लिक करेंगे। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद हमारे सामने पासवर्ड का भी एक बॉक्स आ गया, पासवर्ड या फिर आई पिन, तो आपको सिंपली पासवर्ड एंटर कर देना है। तो चलिए हमारा जो पासवर्ड है हम एंटर कर देते हैं। पासवर्ड एंटर करने के बाद आपको वेरीफाई, जब भी आपने नेट बैंकिंग के लिए रजिस्ट्रेशन किया था तभी एक इमेज मतलब सिलेक्ट करना पड़ा था आपको, तो वो इमेज आपको इधर से दिखेगा। उसके नीचे आपको बॉक्स के अंदर टिक कर देना है, उसके बाद लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद हमारा जो HDFC Bank का इंटरनेट बैंकिंग पोर्टल है हमारे सामने ओपन हो जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं कि इधर वेलकम, आपका नाम और आपका जो अभी जो टाइमिंग या फिर डेट है वो आपको इधर से देखने को मिल जाएगा। तो अभी अगर आपको किसी को भी पैसा भेजना है तो सबसे पहले उनके बैंक अकाउंट डिटेल्स को ऐड करना है, तो उसको आप कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको फंड ट्रांसफर का एक ऑप्शन दिख रहा है, आप देख रहे हैं अकाउंट्स के बाजू में, तो उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद इधर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसे सिलेक्ट ट्रांजैक्शन टाइप, जैसे transfer with in the bank, यानी कि आपको सेम बैंक में यानी कि HDFC Bank के अकाउंट में पैसा भेजना है तो इस पर आप क्लिक करेंगे। अगर आपको आईएमपीएस करना है मतलब तुरंत पैसा जाएगा, उसके लिए आपको कुछ चार्ज लगेगा, तो आप ये वाला सिलेक्ट करेंगे। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग हैं वो एनईएफटी करना चाहते हैं, क्योंकि एनईएफटी के लिए आपको कोई भी चार्जेस नहीं देना पड़ता है, आप फ्री में किसी के भी बैंक अकाउंट में पैसा भेज सकते हैं। तो चलिए मैं आपको एनईएफटी का एक BENEFICIARY ADD करके आपको दिखाऊंगा। तो उसके लिए क्या करेंगे, नीचे आपको गो के ऊपर क्लिक कर देना है। गो के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने इधर देखिएगा third party fund transfer, please add a beneficiary by selecting add a beneficiary option. तो इसका मतलब है कि हमने जो भी BENEFICIARY को ऐड करने जा रहे हैं वो थर्ड पार्टी है, यानी कि वो HDFC Bank account holder नहीं है, कोई और बैंक होल्डर है। तो इसके लिए इधर आपको थर्ड पार्टी फंड ट्रांसफर के अंदर आपको BENEFICIARY को ऐड करना पड़ेगा। तो अगर आपका कोई भी BENEFICIARY पहले से ऐड नहीं है तो आपको इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। और अगर आपका कोई भी BENEFICIARY पहले से ऐड किया हुआ है और अभी आप दूसरा नया ऐड करना चाहते हैं तो क्या हुआ कि इधर थर्ड पार्टी के जगह पे जो अकाउंट आपने पेमेंट करने का ऑप्शन आपको आ जाएगा और उसके बाद नीचे आपको इधर ऐड बेनिफिशियरी, न्यू बेनिफिशियरी का ऑप्शन देखने को मिलेगा। उस पर क्लिक करके आप सेम प्रोसेस फॉलो करके आप जो है बेनिफिशियरी को नया ऐड कर सकते हैं। तो फिलहाल हमारा कोई भी बेनिफिशियरी ऐड नहीं है, तो इसके लिए हम ऐड ए बेनिफिशियरी के ऊपर सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद इधर आपको जैसे मैंने बताया कि ट्रांसफर टू अदर बैंक, यानी कि HDFC Bank छोड़ के दूसरा बैंक के अंदर हमें पैसा मतलब भेजना है, उसको BENEFICIARY_ADD करना है, तो उस पर हम क्लिक करेंगे। तो उसको क्लिक करने से पहले सबसे पहले इधर आपको बता देता हूँ कुछ जो नोट्स है आपको ध्यान में रखना चाहिए। जैसे इधर आपको बताया जा रहा है कि beneficiary activation take 30 minutes post being added modified. इसका मतलब है कि आप अगर कोई भी बेनिफिशियरी को आपके HDFC Bank के नेट बैंकिंग पोर्टल पर ऐड करते हैं तो 30 मिनट के बाद आप जो है पैसा को मतलब उनके साथ ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, यानी कि वो आईडी एक्टिवेशन होगा। और आप अगर उसको मॉडिफाई करते हैं फिर भी आपको 30 मिनट का टाइम लगेगा। उसके बाद to avoid any wrong transfer for newly added beneficiary account would request customer to first transfer a nominal amount RS one to RS five and post confirmation from beneficiary to initiate actual fund transfer amount. तो इसमें आपको बताया जा रहा है कि आप अगर किसी का BENEFICIARY_ADD कर रहे हैं तो कभी-कभी क्या होता है ना कि हम गलत किसी का बैंक अकाउंट नंबर डिटेल डाल देते हैं तो दूसरे के बैंक अकाउंट में पैसा चला जाता है। तो इसके लिए आपको बताया जा रहा है कि आपको कंफर्म कर लेना है, एक रुपया या फिर पाँच रुपया भेज के उनको कॉन्टैक्ट करके आप कंफर्म कर लीजिएगा कि आपका पैसा आ, उनके पास गया है या फिर नहीं, उसके बाद ही आप जो ट्रांसफर करें। उसके बाद है to keep your account secured as per our bank policy you are allowed to transfer money up to fifteen fifty thousand across all online modes during the first twenty four hours for newly added pay. इसका मतलब है कि आप अगर कोई भी न्यू बेनिफिशियरी को ऐड कर रहे हैं तो ऐड करने के 24 घंटे के अंदर आप सिर्फ पचास हजार रुपये का ही जो है ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। उसके बाद आप इधर आपको कुछ और डिटेल्स देखने को मिलेगा, जैसे यहाँ एम पी एस पच्चीस हज़ार तक कर सकते हैं, एन ई एफ टी का जो है आप पचास हज़ार कर सकते हैं, आर टी जी एस चौबीस घंटे बाद आप कर सकते हैं। इस तरह से आप जो है इनका जो भी रूल्स रेगुलेशन है आप इधर से चेक कर सकते हैं और क्लिक यहाँ पर क्लिक करके भी और भी सारे डिटेल्स का जानकारी आप ले सकते हैं। तो चलिए हम क्या करेंगे, BENEFICIARY_ADD करने के लिए ट्रांसफर टू अदर बैंक के नीचे जो गो के ऊपर है उस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद जिसको भी पैसा आपको भेजना है, यानी कि जिसको भी बैंक अकाउंट आप ऐड करना चाहते हैं तो उनका बैंक अकाउंट नंबर आप इधर से ऐड करेंगे। इधर आपको अकाउंट नंबर या फिर क्रेडिट कार्ड नंबर, तो क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट आप करना चाहते हैं तो इधर से भी आप कर सकते हैं, उसका क्रेडिट कार्ड का नंबर डाल के। फिलहाल हमारा सेविंग अकाउंट है तो हम सेविंग अकाउंट नंबर उनका डाल देंगे। तो चलिए हमारा सेविंग अकाउंट का जो नंबर है डाल देते हैं। उसके बाद आपको फिर से वही नंबर को कंफर्म करना है, नीचे सेम टू सेम वही अकाउंट नंबर आपको डाल देना है।
उसके बाद आपको बेनिफिशियरी अकाउंट टाइप यानी कि सामने वाले का जो बैंक अकाउंट है, सेविंग है, करंट है, ओवरड्राफ्ट है, जो भी है आप इधर से सिलेक्ट करेंगे। जैसे हमारा सेविंग्स है तो हम सेविंग्स सिलेक्ट रहने देंगे। उसके बाद आपको आईएफएससी कोड एंटर करना है। तो अगर आपको नहीं पता कि सामने वाले का जो बैंक अकाउंट है उसका आईएफएससी कोड क्या है तो आप कैसे करेंगे, इधर से क्लिक है ऊपर सिंपली क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो इधर आपको क्या करना है, आईएफएससी कोड तो आपको पता नहीं है, तो इसके लिए क्या करना है, आपको बैंक नेम है यानी कि जिन उसका जो बैंक में आप पैसा भेज रहे हैं उनका बैंक का नाम क्या है। जैसे हमारा एक्सिस बैंक है, हम इधर से लिख देंगे। उसके बाद ब्रांच का नेम क्या है, आपको बस इतना पता करना है कि कौन सा बैंक है और कौन सा ब्रांच नेम है। तो जैसे हमारा पवाई ब्रांच है और एक्सिस बैंक है। उसके बाद आपको नीचे सर्च के ऊपर क्लिक कर देना है। सर्च के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके ये पवाई एरिया के अंदर जितने भी ब्रांच है उस बैंक का आपको डिटेल्स देखने को मिल जाएगा और उस बैंक का एड्रेस भी आपको इधर से देखने को मिलेगा। तो जो भी बैंक है आप इधर से सिलेक्ट करेंगे, जैसे इधर सिलेक्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो ये एरिया के अंदर हमारा दो अकाउंट मतलब ब्रांच है, तो दोनों में से जो भी ब्रांच में आपका अकाउंट है आप इधर से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा आईएफएससी कोड इधर जो है ऑटोमेटिकली एंटर हो चुका है। उसके बाद आपको बेनिफिशियरी नेम एंटर करना पड़ेगा, यानी कि जिनको भी आप पैसा भेज रहे हैं उसका बैंक अकाउंट के साथ क्या नाम है आप इधर से एंटर करेंगे। तो जैसे हमारी बैंक अकाउंट है, हम इधर से हमारा नाम एंटर कर देंगे। उसके बाद ईमेल आईडी चाहे तो आप डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे ऐड के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इधर से एक बार इसको जो भी चीज़ें मैंने आपको बताया वो सारे चीज़ें इधर भी लिखा हुआ है, तो इसको आप एक बार रीड कर लीजिएगा। उसके बाद ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपको फिर से एक बार वेरीफाई कर लेना है सारे डिटेल्स को। उसके बाद आपको कंफर्म कर देना है। कंफर्म के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, तो आपको बॉक्स के अंदर टिक करना है। उसके बाद नीचे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी गया है ओटीपी को आपको इस बॉक्स के अंदर डाल देना है। उसके बाद कंटिन्यू कर देना है। तो देख सकते हैं हमारा ओटीपी जो है आ गया। ओटीपी को डालने के बाद नीचे कंटिन्यू के ऊपर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि ऐड ए बेनिफिशियरी कंप्लीट हो चुका है। हमारा डिटेल्स आपको इधर से देखने को मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो बेनिफिशियरी है ये ऐड हो चुका है। और इधर आपको बताया जा रहा है to keep your account secure as per bank policy you are allowed to transfer money up to twenty five thousand IMPS and fifty thousand for NEFT during twenty four hours. तो इधर आपको बताया जा रहा है कि आप अगर न्यूली ऐड पे या फिर BENEFICIARY_ADD करते हैं तो आपको पचास हज़ार का एनईएफटी कर सकते हैं, पच्चीस हज़ार का आईएमपीएस कर सकते हैं चौबीस घंटे के अंदर। उसके बाद आपका लिमिट जो है डेली आपको बढ़ते जाएगा। तो हमारा जो है BENEFICIARY_ADD हो चुका है। अभी आपको दिखाएंगे कि किस तरह से आपको पता चलेगा कि आपका BENEFICIARY_ADD हुआ है या फिर नहीं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इधर अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे।
अकाउंट के ऊपर क्लिक करने के बाद फंड ट्रांसफर के ऊपर क्लिक करेंगे। फंड ट्रांसफर के ऊपर क्लिक करने के बाद हमारा जो है आधार बैंक है, ट्रांसफर आधार बैंक, तो आपको नीचे गो के ऊपर सिंपली क्लिक करना है। तो इधर आपको अभी भी नहीं दिख रहा है, तो फिर से हम एक बार कोशिश करने का, आपको दिखाने का कोशिश करेंगे कि किस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो ऐड पे है वो सक्सेसफुल ऐड हुआ है कि नहीं। तो इधर आपको ट्रांसफर टू आधार बैंक के ऊपर सिंपली आपको क्लिक करना है। तो उस पर क्लिक करने के बाद आपको किस तरह से ये ट्रांजैक्शन काम होगा, इसके लिए किसके लिए क्या चार्जेस है, किसका क्या टाइमिंग है, आप इधर से एक बार चेक कर सकते हैं। और उसका जो फीचर्स है, लिमिट्स है, टाइमिंग्स है, ये सारे चीज़ें आप इधर से जो है एक बार चेकआउट कर सकते हैं। तो ये जो हमने ये ऐड किया BENEFICIARY, ये अभी तक हमारे इधर जो है शो नहीं कर रहे, क्योंकि इसको एक्टिवेशन होने में जैसे मैंने आपको बताया कि 30 मिनट तक समय लग सकता है। और जैसे ही हमारा ये एक्टिवेशन हो जाएगा, आपको इधर फंड ट्रांसफर का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको जो भी बैंक अकाउंट आपने ऐड किया, जैसे हमने आधार बैंक किया, तो हमें नीचे गो के ऊपर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जैसे ऐड BENEFICIARY का ऑप्शन आ रहा है, उसके जगह पे जो भी अकाउंट को हमने ऐड किया है वो लिस्ट आपको इधर से देखने को मिल जाएगा, यानी कि उसका पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद उनके थ्रू आप जो है उनके बैंक अकाउंट में पैसा भेज सकते हैं। तो फिलहाल अभी तक हमारा ऐड नहीं हुआ है, इसको 30 मिनट तक जो है होने में टाइम लगेगा और उसके बाद ही हम जो है इस अकाउंट में पैसा ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। और आप अगर एक बार नेट बैंकिंग के थ्रू कोई भी BENEFICIARY ऐड कर लेते हैं तो ये BENEFICIARY को आप जो है आपके मोबाइल बैंकिंग जो HDFC banking bank का है उसमें भी आपको ये BENEFICIARY शो होने लगेगा, उधर से भी आप जो है पैसा ट्रांजैक्शन कर सकते हैं उनके साथ। तो आने वाले वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि BENEFICIARY ऐड करने के बाद आप किस तरह से उसके बैंक अकाउंट में NEFT, IMPS, RTGS कैसे कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आप समझ गए होंगे इस वीडियो में कि HDFC Bank के नेट बैंकिंग पोर्टल से कैसे BENEFICIARY को ऐड कर सकता है। और इस वीडियो से जुड़े अगर आपके मन में किसी भी प्रकार के सवाल या फिर सुझाव है तो आप नीचे मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। और आने वाले समय में और भी नए नए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिएगा। Thank you.